दोस्तों नमस्कार, hindikunj में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं Nootan Gunjan Hindi Pathmala भाग तीन के अंतर्गत अध्याय ग्यारह पिकनिक के बारे में। हम लोग पिकनिक पाठ का अध्ययन करेंगे, इसको पढ़ेंगे, समझेंगे, साथ ही साथ शब्दार्थ जो दिए गए उसके बारे में जानेंगे और जो प्रश्नोत्तर दिए गए हैं उसका, उसको हम लोग हल करेंगे। तो शुरुआत करते हैं। यदि आप hindikunj चैनल में पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पर hindikunj चैनल को सब सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको hindi भाषा और साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। तो शुरुआत करते हैं पिकनिक के बारे में, अध्याय ग्यारह। तो यहाँ पे दिया गया बातों बातों में क्या आपने कभी किसी की मदद की है? किसी की मदद करके आपको कैसा लगता है? तो देखिए आपके हिसाब से है, आपको उत्तर देना है कि आपने किसी की मदद की है या नहीं की है। तो आप लिख सकते हैं कि हाँ मैंने मदद की है, और किसी की मदद करके आपको कैसा लगता है? तो मुझे सभी की मदद करके जिसकी, जिसको सहायता की आवश्यकता होती है उसकी मदद करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। एक बात यहाँ पे पाठ में बताई गई है कि दूसरों की सहायता करने वाला व्यक्ति अपने जीवन में बहुत तरक्की करता है। ज़रूरतमंद की मदद करने से जो संतोष मिलता है वह बड़ा सुखद होता है। तो इस कहानी से हम जानने जा, जानेंगे कि नीलेश और उसके साथियों ने माली की मदद किस प्रकार की। तो यह नीलेश और उसके साथियों की कहानी है जिसने एक गरीब माली की मदद की। तो हम यदि हम अपने जीवन में दूसरों की मदद करेंगे तो हम अपने जीवन में भी तरक्की करेंगे। ज़रूरतमंद की मदद करने से जो संतोष मिलता है, जो अच्छापन लगता है हमें, वह बहुत ही अच्छा लगता है और वह बहुत ही सुखद होता है। तो पाठ का अध्ययन शुरू करते हैं। देखिए, अध्यापिका जी हमें पिकनिक पर लेके आई थी। बाग में चारों तरफ बच्चे ही बच्चे खेलते कूदते नजर आ रहे थे। मैं अपने मित्रों के साथ खेलते खेलते तरण ताल की ओर निकल गया। अचानक मेरे मित्र ईशान के ध्यान एक फटे हुए कोट की तरफ गया जो एक पेड़ की डाल पर टंगा हुआ था। हम समझ गए कि यह कोट अवश्य किसी मालिक का होगा जो कि आस ही पास काम कर रहा होगा। तो हमारे जो क्लास टीचर हैं, अध्यापिका जो है, हमें पिकनिक पे ले गई। तो हमें पार्क में ले गई और वहाँ चारों तरफ बच्चे बच्चे के बहुत सारे बच्चे खेल रहे थे, खेलते कूदते। और मैं अपने मित्रों के साथ तरणताल, मतलब कि जो स्विमिंग पूल है वहाँ पे गया। तरणताल का मतलब स्विमिंग पूल होता है। और मेरे मित्र जो मेरा जो मेरा जो दोस्त है ईशान, उसका ध्यान एक फटे हुए कोट की तरफ गया जो कि पेड़ पे पेड़ की डाल पर टंगा हुआ था। तो हम लोग समझ गए जरूर किसी मालिक का होगा जो कि आस पास कहीं के काम कर रहा होगा और यहाँ पे उतार कर अपना कोट काम कर रहा है। तो ईशान बहुत शैतानी करता था। उसने हमसे कहा कि मित्रों क्यों ना हम कोट कहीं छिपा दें, माली अपने कोट को ना पाकर परेशान होगा और उसे खूब छका कर हम उसका कोट वापस कर देंगे, क्यों आएगा मजा ना। मेरे साथियों में नीलेश बहुत समझदार था। उसने कहा, मित्र किसी को मुसीबत में डालकर हमें क्या मिलेगा, क्यों ना हम उस माली को खुश करने का कोई उपाय सोचें। हम सब मिलकर सोचने लगे कि क्या किया जाए। नीलेश ने सुझाव दिया कि क्यों ना हम अपने जेब खर्च के पैसों में से कुछ रुपए निकालकर उसकी जेब में डालें। तो नीलेश ने कहा, हाँ, और हम अपनी टॉफ़ी, चॉकलेट, बिस्कुटों से भी कुछ उसकी जेब भर सकते हैं।
तो जो नीलेश, जो ये देखिए, जो ईशान लड़का था, बहुत शैतानी करता था वह, बहुत बदमाश लड़का था। उसने कहा कि चलो हम कोट को कहीं गायब कर देते हैं और जब वह माली नहीं पाएगा तो बहुत परेशान होगा और उसे खूब परेशान करेंगे और उसको बाद में इसको दे देंगे। तो नीलेश ने कहा कि देखो दोस्त, ऐसा नहीं करना चाहिए, किसी को परेशान करके हमें क्या मिलेगा, क्यों ना हम उसे खुश करने का कोई उपाय सोचें। तो सब लोग ने, सब बच्चों ने प्लानिंग किया कि क्यों ना उसके जेबों में कुछ अपने जो जेब खर्च पाते हैं हम उसमें से कुछ रुपया निकाल कर उसके जेब में डाल दें, साथ ही साथ टॉफ़ी, चॉकलेट और बिस्कुट में से भी कुछ उसकी जेबों में डाल देते हैं। सभी बच्चों को नीलेश की बात पसंद आ गई। देखते देखते कोट की जेबें रुपए, रुपयों, चॉकलेट और, और टॉफ़ियों से भर गई। हम सब माली के आने की छिपकर माली के आने की प्रतीक्षा करने लगे। तो सभी बच्चों ने अपने अपने जेब खर्च में से कुछ रुपए, कुछ टॉफ़ी, कुछ चॉकलेट, कुछ बिस्कुट उसके जेबों में भर दिया। और चलो यहाँ से चलें, कब तक हम यूँ ही माली की प्रतीक्षा करते रहेंगे? चैताली बोली, हाँ अध्यापिका जी हमें ढूंढ रही होंगी, वसुधा ने कहा। हम वहाँ से जाने के लिए मुड़े ही थे कि दूर से आता हुआ माली दिखाई दिया। उसके हाथ में खुरपी थी और वह अपने दूसरे हाथ से बार बार पसीना पोंछता हुआ आ रहा था। हम तुरंत इधर उधर छिप गए। तो देखा कि हम लोगों ने बहुत परेशान हो गए कि चलो अब वापस चलते हैं, कब तक इंतजार करेंगे, माली की जेब में तो डाल ही दिया है। लेकिन जब जाने ही लगे थे तभी देखा कि दूर से माली आ रहा है। उसके हाथ में घास साफ करने वाली खुरपी थी और वह बहुत गर्मी में बहुत परेशान हो गया था और उसको बहुत पसीना आ रहा था और वह बार बार अपना पसीना पोंछते हुए आ रहा था। हम तुरंत ही इधर उधर छिप गए कि देखते हैं क्या होता है। मालिक ने पेड़ की डाल से कोट उतारा और जैसे ही पहनने लगा वह रुका, मानो को सोच रहा हो, फिर जेबें टटोलने लगा और अपनी कोट की जेबें इस प्रकार भरी हुई देखकर मालिक इधर उधर देखने लगा। चारों ओर किसी को न देखकर वह वहीं बैठ गया और दोनों हाथ उठाकर ऊँची आवाज में बोला, हे ईश्वर, तू सबके मन की इच्छा जानने वाला है। मेरे बेटे ने चलते हुए कहा था कि आज उसके लिए टॉफ़ी और चॉकलेट लाऊं, लेकिन मेरी जेब में जेब में फूट फूटी कौड़ी भी नहीं है और तूने तो आज छप्पर फाड़ कर दे दिया। मालिक के ये शब्द सुनकर पेड़ों के पीछे छिपे बच्चों के चेहरे खुशी से खिल गए। आज उन्होंने अनजाने में ही सही पर एक जरूरतमंद की मदद की थी। सबके मुख पर संतोष का भाव था। तो माली आया और उसने अपने कोट उतारा पेड़ की डाल से और पहनने लगा और जेबों में हाथ डाला। तभी क्या देखता है, उसको जेबों में टॉफी, रुपए, पैसे, बिस्किट हाथ भरे हुए हैं। तो वह खोजता है कि किसका है, किसने डाला, लेकिन वहाँ कोई दिखाई नहीं दिया क्योंकि बच्चे छिप गए थे कहीं पे झाड़ी में जाके और देख रहे थे कि क्या हो रहा है। तो वह दोनों हाथों को उठाकर भगवान से ऊपर आसमान में कहता है कि हे भगवान, हे ईश्वर, तू सबकी इच्छा जानने वाला है। मेरे बेटे ने चलते समय कहा था कि आज मेरी टॉफ़ी लेके आना, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं।
और तूने आज तो मुझे छप्पड़ फाड़ कर दे दिया है। तो माली के शब्द सुनकर पेड़ों के पीछे छिपे बच्चों के चेहरे पर खुशी आ गई और उन्होंने अनजाने में चाहे बदमाशी करने के लिए, चाहे नीलेश के सुझाव पर किया, लेकिन कुछ अच्छा काम किया और उन्होंने एक ज़रूरतमंद माली की मदद की और बच्चे और माली के बच्चे को खुश कर दिया। तो सबके मुख पर, सबके मुख पर संतोष का भाव था, तो सब लोग बहुत खुशी थे। तो इस प्रकार हम जान पाए पिकनिक कहानी में कि हमें ज़रूरतमंदों की मदद करनी चाहिए। नीलेश और उसके साथियों ने गरीब मालिक की मदद की और उसके जेब में अनजाने में ही टॉफ़ी, बिस्किट, चॉकलेट डाल दिया और माली का बच्चा ये सब सारी चीज़ें गिफ्ट पाकर बहुत खुश हुआ होगा। तो इस प्रकार हम जान पाए कि ज़रूरतमंद की मदद करने से हमें संतोष मिलता है, जिस प्रकार नीलेश और उसके साथियों को मिला। अब देखिए पाठ पूरा हो गया, आप लोगों ने समझ गए होंगे, पाठ बहुत आसान था। अब देखिए कुछ शब्दार्थ के बारे में बात करेंगे। कठिन शब्द जो है, तरण ताल, तो तैरने के लिए बना छोटा तालाब, स्विमिंग पूल जिसे अंग्रेजी में कहते हैं डाल, मतलब शाखा, डाली जो होती है पेड़ की, अवश्य, जरूर, छकाकर, तंग करके, परेशान करके, मुश्किल, कठिनाई, उपाय, तरीका, सुझाव, सलाह, प्रतीक्षा, इंतजार, अनजाने, बिना जाने, बिना जाने हुए, जरूरतमंद जिसे जरूरत हो, और मदद का अर्थ होता है सहायता। तो देखिए यहाँ पे खुरपी की बात की गई है, तो खुरपी जो होती है एक औजार होता है लोहे का, जिससे मिट्टी खोदते हैं और घासों को काटते हैं, जमीन पे उगाई घासों को। मुहावरे, यहाँ कुछ मुहावरों का प्रयोग किया गया पाठ में। तो खुशी से खिलना, बहुत प्रसन्न होना, फूटी कौड़ी ना होना, बिल्कुल पास पास में पैसा ना होना, छप्पड़ फाड़ कर देना, अचानक बहुत कुछ मिल जाना। तो खुशी से खिलना मुहावरे का अर्थ हो बहुत प्रसन्न होना, फूटी कौड़ी ना होना, बहुत बिल्कुल पैसा ना होना, और छप्पड़ फाड़ कर देना, अचानक बहुत सारी चीज़ मिल जाना। अब देखिए पाठ बोध के बारे में बात करेंगे मौखिक। तो क, बच्चे पिकनिक मनाने कहाँ गए थे? तो बच्चे पिकनिक मनाने पार्क में गए थे। नीलेश ने क्या सुझाव दिया? नीलेश ने सुझाव दिया कि क्यों ना हम इस गरीब आदमी की कुछ मदद करें जिससे इसको खुशी हो। तो बच्चों ने कोट की जेबों में क्या रखा? तो बच्चों ने ये कोट की जेबों में अपने जेब खर्च में से कुछ पैसे, बिस्किट, चॉकलेट और टॉफियाँ रखी थी। अब देखिए यहाँ पे आते हैं, ईशान के सुझाव पर नीलेश ने क्या उत्तर दिया। तो देखिए हम सभी जानते हैं कि ईश, ईशान बहुत शरारती बच्चा था। तो ईशान के सुझाव पर नीलेश ने उत्तर दिया कि मित्र, किसी को मुसीबत में डालकर हमें क्या मिलेगा, क्यों ना हम इस माली की इस माली को खुश करने का कोई उपाय सोचें। तो ईशान के सुझाव पर नीलेश ने कहा कि मित्र, हमें किसी को मुसीबत में डालकर क्या मिलेगा, क्यों ना हम उस माली को खुश करने का कोई उपाय सोचें। तो ख, माली अपने बेटे की इच्छा क्यों नहीं पूरी कर पा रहा था? हम सभी जानते हैं पाठ का हिसाब से कि माली बहुत गरीब था और माली के पास पैसे नहीं थे, इसीलिए वो अपने बेटे की इच्छा पूरी नहीं कर सकता था। माली के पास पैसे नहीं थे, इसीलिए वो अपने बेटे की इच्छा की पूरी इच्छा पूर्ति नहीं कर सकता था। कोट की जेबें भरी देखकर माली को कैसा लगा? तो कोट की जेबें भरी देखकर माली को बहुत अच्छा लगा और उसने ईश्वर का धन्यवाद दिया। तो कोट की जेबें भरी देखकर माली को बहुत अच्छा लगा और उसने ईश्वर का धन्यवाद दिया। अब घ है क्या है? बच्चों के मुख पर संतोष का भाव क्यों था? बहुत अच्छा प्रश्न है ये। बच्चों ने एक अनजाने में ही सही एक जरूरतमंद इंसान अर्थात मालिक की मदद की थी, इसीलिए बच्चों के मुख पर संतोष का भाव था। तो बच्चों ने अनजाने में ही सही पर एक जरूरतमंद मालिक की मदद की थी, इसीलिए बच्चों के मुख पर संतोष का भाव था। आप घा में लिख लीजिएगा। अब देखिए अंगा में है कि पाठ का अंश पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखो। देखिए यहाँ पे एक कंप्रहेंशन दिया गया है जिसे आप पढ़ना है और इसके उत्तर लिखना है। तो देखिए हम पढ़ते हैं। अध्यापिका जी हमें पिकनिक पर ले आई थी। पार्क में चारों तरफ बच्चे ही बच्चे खेलते कूदते नजर आ रहे थे। मैं अपने मित्रों के साथ खेलते खेलते तरण ताल की ओर निकल गया। अचानक मेरे मित्र ईशान का ध्यान एक फटे हुए कोट की तरफ गया जो एक पेड़ की डाल पर टंगा हुआ था। तो अब देखिए यहाँ से एक पैराग्राफ दे दिया गया, आप, आपको चार प्रश्न दिए गए हैं। अब इसमें से उत्तर लिखना है आपको। बच्चों को पिकनिक पर कौन लाया है? तो बच्चों को पिकनिक पर अध्यापिका जी ले आई। पार्क में चारों तरफ कौन नजर आ रहा? तो पार्क में चारों तरफ बच्चे नजर आ रहे थे। कोट पर किसका ध्यान गया? तो कोट पर आ, मेरे मित्र ईशान का ध्यान गया। कोट कहाँ टंगा हुआ था? तो कोट पेड़ की डाल पर टंगा हुआ था। तो आप लिख सकते हैं, बहुत आसान है, पहले हम लोगों ने पाठ में समझ लिया था। तो किसने किससे कहा? तो क्यों ना हम यह कोट कहीं छिपा दें। यह बात ईशान ने अपने दोस्तों से कहा। किसी को मुश्किल में डाल के हमें क्या मिलेगा? यह बात नीलेश ने अपने मित्र ईशान से कहा। चलो यहां से चलें। यह बात वसुधा ने, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, पढ़ रहा हूं, देखिए यह बात चैताली ने वसुधा से कहा। तो चलो यहां से चलें, यह बात चैताली ने वसुधा से कहा। अब देखिए सही उत्तर चुन के निशान लगाओ। ईशान किस प्रकार का लड़का था? शैतान। शैतान लिख दीजिएगा। माली के बेटे ने अपने पिता से क्या लाने के लिए कहा था? टॉफी और चॉकलेट। ठीक है, तो माली के बेटे ने अपने पिता से क्या लाने के लिए कहा था? टॉफी और चॉकलेट। अब देखिए हो गया सही उत्तर। तो अब इसके बाद मूल प्रश्न, आप नीलेश की जगह होते तो क्या करते? तो नीलेश ने बहुत अच्छा काम किया था, तो मैं भी ये लिखूंगा कि आप अपने हिसाब से कि यदि मैं नीलेश की जगह होता तो मैं माली से बात करता और उसकी परेशानी को समझने का प्रयत्न करता, और यदि हो सकता है तो मैं उसे अपने अध्यापिका जी के पास ले जाके उसकी समस्याओं को हल करने को, उसकी आर्थिक स्थिति को हल करने का प्रयास करता। ठीक, ये मूल प्रश्न, इसका उत्तर लिखना नहीं है, बस आपको एक समझना है। अब देखिए भाषा ज्ञान में क्या है, लिंग बदलो। तो इसका स्त्रीलिंग है तो पुल्लिंग है, पुल्लिंग है तो स्त्रीलिंग करना है। ठीक, अब देखिए अध्यापक, अध्यापक यहाँ दिया हुआ, एक उदाहरण के लिए अध्यापिका। अब देखा बेटा बेटी, माली मालिन, नौकर नौकरानी, बच्चा बच्ची और देवर देवरानी, पुत्र पुत्री, आदमी औरत। ठीक है, तो आप इस प्रकार लिख सकते हैं, अध्यापक अध्यापिका, बेटा बेटी, माली मालिन, नौकर नौकरानी, बच्चा बच्ची, देवर देवरानी, पुत्र पुत्री, आदमी औरत। इस प्रकार तो यहाँ ऊँचे स्वर में पढ़ो और लिखो। दिया गया है रुपए, रुका, रुकावट। ठीक है, इसके बाद है जरूरतमंद, रुमाल और रूप। तो इसके बाद है छोटा उ, रा पे छोटा उ और रा पे बड़ा उ के तीन तीन शब्द लिखो। तो छोटा उ से क्या होगा? रुकना, रुई, गुरु। रुकना, रुई, गुरु आप लिख सकते हैं। इसके बाद बड़ा उ से रूपा, रूठना, रूप। ठीक है, रुकना, रुई, गुरु। इसके बाद बड़ा उ से रूपा, रूठना, रूप। इसके बाद देखिए हम तुरंत इधर उधर छिप गए। इस वाक्य में छिप गए क्रिया है, तो जिस शब्द से कुछ करने या होने का पता चले उसे क्रिया कहते हैं। ठीक है, अब इसमें से आपको छांट के लिखना है कि कहाँ कहाँ में पाठ में कुछ क्रिया शब्द को ढूंढ के लिखना है आपको। तो पाठ में से कुछ क्रिया शब्द खोज के आपको लिखना है, तो आप लिख सकते हैं पाठ में से खोजिएगा, पहले देखिएगा तो वहाँ पे दिया हुआ क्रिया में जिसमें कुछ काम हो रहा है। ठीक है, तो ऐसा शब्द आपको खोजना है जिसमें से कुछ क्रिया, कुछ करने या होने का पता चलता हो। तो कुछ देखिए शब्द यहाँ पर उदाहरण के रूप में बता रहा हूँ, आप खोज लीजिएगा। छिपना लिख लीजिए, उतारना, टटोलना और सोचना। तो छिपना, उतारना, टटोलना, सोचना आप लिख सकते हैं। अब इसके बाद देखिए, मेरी जेब में फूटी कौड़ी भी नहीं है, और इस वाक्य में फूटी कौड़ी भी नहीं है का अर्थ क्या है? पास में बिल्कुल पैसे ना होना। ठीक है, तो शब्दों को वह समूह जिससे हमें किसी जो अपने सामान्य अर्थ छोड़ के, तो जो शब्दों का वह समूह जो अपने सामान्य अर्थ छोड़ के उससे अलग कोई विशेष अर्थ दे मुहावरा कहलाता है। तो मुहावरे आपको देखिए यहाँ पे कई सारे आपके पाठ में दिए गए हैं। तो मेरी जेब में फूटी कौड़ी नहीं है तो उसका अर्थ होता है कि पास में बिल्कुल पैसे ना होना। तो मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करो। तो छप्पड़ फाड़ कर देना, अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि अचानक बहुत सारी चीज़ें मिल जाना। तो आप लिख सकते हैं वाक्य में, ईश्वर जिसे देता है उसे छप्पड़ फाड़ कर ही देता है। ठीक, अब खुशी से खिलना, तो बहुत खुश हो जाना। माली को खुश देखकर बच्चों के चेहरे खुशी से खिल गए। तो माली को खुशी देखकर बच्चों के चेहरे को खिल गए। हक्का बक्का रह जाना, तो हक्का बक्का क्या है कि अचानक चौंक जाना। तो हक्का बक्का के आपको आपके वाक्य में क्या प्रयोग कीजिएगा, आप लिख सकते हैं कि तुम्हें यहां देखकर मैं तो हक्का बक्का रह गया। ठीक है, या पुलिस को देखकर चोर हक्का बक्का रह गया, या चोरी करते पकड़े जाते समय चोर बहुत हक्का बक्का रह गया। तो इस प्रकार आप अपने वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। तो छप्पड़ फाड़ कर देना, माली को बच्चों ने छप्पड़ फाड़ कर दिया, और बच्चों मालिक की मदद करके बच्चों के चेहरे खुशी से खिल गए और तुम्हें यहाँ देखकर मैं तो हक्का बक्का रह गया। तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ बातें कही गई हैं कि मैं या मैं लिखकर खाली स्थान भरो। तो यहाँ पे जो खाली है, मैं या मैं लिखकर खाली स्थान भरो। तो मेरे साथियों में नीलेश बहुत समझदार था। अब देखिए खाम बहुत आसान है। मैं अपने मित्रों के साथ तरणताल की ओर गया। मेरी जेब में फूटी कौड़ी भी नहीं थी। आज उन्होंने अनजाने में ही एक जरूरतमंद की मदद की थी। अंगा, उसकी इतनी सी इच्छा भी मैं पूरी नहीं कर पाऊंगा। मेरे साथियों में नीलेश बहुत समझदार था। ख, मैं अपने मित्रों के साथ तरणताल की ओर गया। मेरी जेब में फूटी कौड़ी भी नहीं थी। घ, आज उन्होंने अनजाने में ही एक जरूरतमंद की मदद की थी। अंगा, उसकी इतनी सी इच्छा भी मैं पूरी नहीं कर पाऊंगा। ठीक है, तो मैं या मैं लिखकर खाली स्थान पर बहुत आसान है, आप इसे लिख सकते हैं। तो हम लोगों ने पाठ को पूरा पढ़ लिया, समझ गए और पिकनिक पाठ को पढ़ा और उसको जो कठिन शब्द है समझा और जो उसके मौखिक प्रश्न है और चाहे वह लिखित हो या भाषा ज्ञान हो, सभी को हम लोगों ने पढ़ा और समझा। आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आप अपने पाठ अध्याय ग्यारह पिकनिक को समझ गए होंगे। यदि आपको पिकनिक पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तर लिखित रूप में चाहिए तो आप hindikunj डॉट कॉम को विजिट करें, वहाँ पे उपयोगी अध्ययन सामग्री आपके लिए पहले से ही उपलब्ध कराई गई, जिसे पढ़कर आप अपनी परीक्षा में अधिक से अधिक अंक प्राप्त कर सकते हैं। साथ साथ आप hindikunj वीडियो hindikunj यूट्यूब चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको hindi भाषा और साहित्य की उपयोगी जानकारी हमेशा प्राप्त होती रहे। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ कि वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। धन्यवाद।